हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Exam गुरु के इस नए यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा 2023 के लिए इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का एक कंप्लीट सेट सॉल्व करवाने वाला हूं। यह पेपर आपके बीपीएससी के द्वारा हेडमास्टर का जो परीक्षा करवाया गया था उसका है। दोस्तों, आपके टीचर का एग्जाम भी बीपीएससी के थ्रू ही हो रहा है, तो एग्जाम का सिलेबस भी सेम है और आपके आने वाले एग्जाम पैटर्न भी आपके बिल्कुल सिमिलर ही हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको जो क्वेश्चंस करवाऊंगा, आप मानकर चलो कि ऐसे ही क्वेश्चंस आपके भी परीक्षा में पूछे जाएंगे। सो पेपर देखने के बाद आपको कंप्लीट आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल की आपको तैयारी करनी है और कैसे कैसे क्वेश्चंस बीपीएससी के द्वारा इस तरह के एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपने अभी तक Exam गुरु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको बिहार टीचर से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन सबसे पहले एंड ऑथेंटिक वे में दी जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों, मैंने एक टेलीग्राम चैनल भी बना दिया है। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन नहीं किया है तो उसे भी ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, अब आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा पहला क्वेश्चन। हो सकता है क्वेश्चन आपको थोड़ा ब्लर दिख रहा हो। यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन में क्या कहा है कि कांग्रेस में उदारवादियों पर आक्षेप पर सुरक्षित वाल्व सिद्धांत का किसने प्रयोग किया था? दोस्तों, यह प्रयोग किया गया था लाला लाजपत राय के द्वारा, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, स्वतंत्रता आंदोलन के प्रथम चरण में अतिवादी भारतीय नेतृत्व द्वारा निम्नलिखित में से किसको समझा और संगठित किया गया था? इस नेतृत्व के द्वारा संगठित किया गया था स्वदेशी आंदोलन को और इसका बहिष्कार किया गया था। क्या स्वदेशी जितने भी यहाँ पर कपड़े बने गए थे ना, उसका यहाँ पर मांग किया गया और जितने भी विदेशी कपड़े थे इन सभी का बहिष्कार किया गया था। तीसरा प्रश्न पूछा गया था, भारत का महान वृद्ध व्यक्ति किसे कहा गया है? दोस्तों, भारत के महान वृद्ध व्यक्ति कहे गए हैं दादा भाई नौरोजी, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 4 नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? दोस्तों, इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी एनी बेसेंट। तो डी ऑप्शन जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और अगर आपसे यह पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन बनी, तब राइट आंसर होगा दोस्तों सरोजनी नायडू। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, क्रिप्स प्रस्ताव को एक टूटते हुए बैंक पर बाद की तिथि का चेक के रूप में किसने वर्णित किया था? दोस्तों, यह कथन कहा गया था महात्मा गांधी के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 6 नंबर, बांटो और छोड़ो का नारा किसने दिया था? दोस्तों, यह नारा दिया गया था एम ए जिन्ना के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है 7 नंबर, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का निर्णय किस अधिवेशन में लिया गया था? दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन इसे प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया था लाहौर अधिवेशन 1929 में, यानी कि जो सी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 8 नंबर, भारत के विभाजन को प्रथम बार किसके द्वारा स्वीकार किया गया था? देखिए दोस्तों भारत का जो विभाजन हुआ था इसे सबसे पहले स्वीकार किया गया था माउंटबेटन योजना के द्वारा। दैट मीन्स कि जो डी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 9 नंबर, किस घटना के दौरान वंदे मातरम गीत एक धार्मिक मंत्र के रूप में बना था? दोस्तों यहाँ पर आपको बताना था कि जो वंदे मातरम गीत है वो एक धार्मिक मंत्र के रूप में किस आंदोलन के दौरान हिस्सा लिया था? तो यह बना था बंगाल विभाजन के दौरान। और बंगाल विभाजन कब हुआ था आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। अगला क्वेश्चन है इसके बाद 10 नंबर, किसकी अध्यक्षता के अंतर्गत मार्च 1940 में रामगढ़ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 53वां अधिवेशन संपन्न हुआ? यह अधिवेशन संपन्न हुआ था मौलाना अबुल कलाम आजाद की अध्यक्षता में। दैट मीन्स कि सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 11 नंबर, बौद्ध धर्म हिंदू धर्म के अंदर एक सुधार आंदोलन था, इन शब्दों को किसने कहा था? तो यह कथन कहा गया था वी ए स्मिथ के द्वारा। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन 12 नंबर है, किसने सोचा था कि प्रथम बौद्धवादी काउंसिल राजगृह में ही होना चाहिए? आप सभी को प्रथम है, प्रथम जो बौद्ध काउंसिल है वो राजगृह में होना चाहिए, यह किसने सोचा है? तो यह सोचा था अजात शत्रु ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन 13 नंबर है, किसके द्वारा तीन प्रसिद्ध बंदरगाहों सोपारा, काम्बे और वरोच को गुप्त साम्राज्य में मिलाया गया था? ये तीनों के तीनों बंदरगाह को मिलाया गया था कुमार गुप्त के द्वारा। सॉरी, यहाँ पर करेक्ट आंसर है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के द्वारा इन तीनों बंदरगाह को गुप्त साम्राज्य में मिला लिया गया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन 14 नंबर है, वह प्रथम भारतीय मुसलमान कौन था जो दिल्ली का सुल्तान बना था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 15 नंबर, महान मुगल सम्राटों में से जैसे बाबर से औरंगजेब तक दो सम्राट राजपूत राजकुमारियों से पैदा हुए, वे कौन-कौन थे? तो ये दोनों सम्राट थे जहांगीर और शाहजहां। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 16 नंबर, निम्नलिखित में से किसके द्वारा किसानों को उनकी खेती की जमीन से अलग कर दिया गया था? तो यह प्रावधान किया गया था दोस्तों अस्थायी बंदोबस्त के द्वारा, जिसे आप इंग्लिश में परमानेंट सेटलमेंट के नाम से जानते हो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 17 नंबर, 1893 में किसने ब्राह्मण विधवा से शादी की थी? यह किया था दोस्तों डी के कर्वे ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन 18 नंबर है, किस अधिनियम ने इंग्लैंड में होने वाले वार्षिक परीक्षा के माध्यम से सिविल सेवकों की नियुक्ति को अनुमत किया था? दोस्तों यह नियुक्ति की अनुमति मिली थी 1853 के चार्टर अधिनियम के तहत। इसके बाद अगला क्वेश्चन 19 नंबर है, 1530 में दक्षिण बिहार का वास्तविक शासक कौन था? दोस्तों 1530 में दक्षिण बिहार का वास्तविक शासक का नाम था शेर खां, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 20 नंबर, पंचेत की जागीर बिहार में एक भाग के रूप में निश्चित ही वर्णित होती है, यह किसमें कहा गया है? यह बताया गया है दोस्तों पादशाह नामा में, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है 21 नंबर, किस भारतीय फिल्म अभिनेता को 2021 एफ I A F पुरस्कार देने के लिए फिल्म आर्काइव्स की अंतर्राष्ट्रीय फेडरेशन के द्वारा चुना गया था? दोस्तों यह चुना गया है किसे? यहाँ पर नाम है दोस्तों अमिताभ बच्चन का। That means कि डी ऑप्शन जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 22 नंबर, विश्व स्वास्थ्य संगठन की ई 2022 पहल किस पर केंद्रित है? दोस्तों यह जो ई 2025 पहल है यह मुख्य रूप से केंद्रित है मलेरिया के उन्मूलन से। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 23 नंबर, दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का प्रथम कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के प्रथम कुलपति बने हैं दोस्तों कर्णम मल्लेश्वरी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 24 नंबर, वर्ष 2021 में कागज रहित बजट पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? दोस्तों 2021 में बजट सॉरी कागज रहित बजट पेश करने वाला पहला राज्य बन गया उत्तर प्रदेश। That means कि जो बी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 25 नंबर, कोविड का पता लगाने के लिए कृत्रिम होशियारी पर आधारित एक्सरे तकनीक को निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा हाल ही में विकसित किया गया है? यह विकसित किया गया है दोस्तों आईआईटी कानपुर के द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 26 नंबर, इंडिया इंटरनेशनल विज्ञान उत्सव 2021 का सातवां संस्करण कहाँ में आयोजित किया गया? दोस्तों इसका सातवां संस्करण आयोजित किया गया था गोवा राज्य के पणजी शहर में, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 27 नंबर, भारतीय ओलंपियन नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर की दूरी की थ्रो करके स्वर्ण पदक जीता था? यहाँ पर दोस्तों उनके द्वारा 87.58 मीटर का थ्रो किया गया था और इन्हीं के लिए उन्हें गोल्ड मेडल मिला है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन 28 नंबर है, वर्ष 2021 के नाटो शिखर सम्मेलन का निम्नलिखित में से क्या एक विषय था? दोस्तों 2021 का जो नाटो शिखर सम्मेलन हुआ था इसका मुख्य विषय था गठबंधन की एकता को सुदृढ़ करना, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 29 नंबर, नवंबर 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में मतदाताओं की उपस्थिति का प्रतिशत लगभग कितना प्रतिशत रहा था? दोस्तों इस समय मतदाताओं की उपस्थिति का टोटल प्रतिशत रहा था लगभग 55% पुरुष के लिए और 60% महिलाओं के लिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 30 नंबर, बिहार की इथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति 2021 में किस राशि तक की सब्सिडी का प्रावधान है? तो दोस्तों इसके तहत टोटल 5 करोड़ की राशि का प्रावधान है। इसके बाद अगला क्वेश्चन 31 नंबर है, दिसंबर में 2020 में बिहार में उद्घाटन हुए नए कोइलवर पुल की लंबाई कितनी है? दोस्तों दिसंबर दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस में बिहार में कोइलवर पुल के उद्घाटन हुआ और इसकी टोटल लंबाई है 1500 मीटर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 32 नंबर, यूएनईपी तथा बिहार सरकार के बीच फरवरी 2021 में हुए समझौते ज्ञापन में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? तो दोस्तों इस ज्ञापन में शामिल जो है वो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं और उपयुक्त में से एक से अधिक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 33 नंबर, 2020-21 में राष्ट्रीय औसत के प्रतिशत के रूप में बिहार की प्रति व्यक्ति आय मौजूदा कीमतों पर लगभग क्या थी? तो यहाँ पर दोस्तों इसकी आय प्रति व्यक्ति कितनी थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 36%। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 34 नंबर, हाल ही में किन दो देशों ने अंतर्राष्ट्रीय चंद्र अनुसंधान केंद्र पर कार्य करने की योजना बनाई है? दोस्तों यह योजना बनाया गया है चीन तथा रूस के द्वारा, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन 35 नंबर है, नवंबर 2020 में हुई जी ट्वेंटी की आभासी बैठक की मेजबानी किसके द्वारा तय की गई थी? दोस्तों इसकी मेजबानी की गई थी रियाद के द्वारा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 36 नंबर, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 24 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? दोस्तों शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की जो धारा 24 है यह मुख्य रूप से संबंधित है शिक्षकों के कर्तव्य और शिकायतों के निवारण को लेकर, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 37 नंबर, भारतीय प्रणाली के अनुसार शिक्षा क्या है? दोस्तों भारतीय प्रणाली के अनुसार शिक्षा का मतलब होता है सत्य की तलाश में मानव आत्मा का प्रशिक्षण। That means कि जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाएगा अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से किसने उद्दीपन प्रतिक्रिया संबंध को सीखने की मूल इकाई माना है? तो दोस्तों यह माना है व्यवहारवादी अधिगम का सिद्धांत ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन है उनचालीस नंबर, इनमें से कौन सीखने के लिए रचनावादी दृष्टिकोण से जुड़ा हुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, वाइगोत्स्की। इसके बाद अगला क्वेश्चन है चालीस नंबर, एक बच्चे की सामाजिक शिक्षा वास्तव में कब शुरू होती है? दोस्तों बच्चे की जो वास्तविक शिक्षा है, जो सामाजिक शिक्षा है, वो शुरू हो जाता है जैसे ही वो जन्म लेता है। सबसे पहले उसे माँ के द्वारा शिक्षा दिया जाता है, फिर उसे शिक्षक के द्वारा अलग-अलग विद्यालय वगैरह में शिक्षा प्राप्त होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी सीखने के अवधारणा में सुधार के लिए एक रणनीतिक है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विषय वस्तु का सार्थक संगठन ही सीखने के अवधारणा में सुधार के लिए एक रणनीतिक होगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ की रिपोर्ट का शीर्षक क्या है? दोस्तों यह जो रिपोर्ट है उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ का, इस रिपोर्ट का शीर्षक है शिक्षा और राष्ट्रीय विकास। इसके बाद अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के अंतरक्रियात्मक चरण के दौरान किया जाता है? तो यह किया जाता है दोस्तों शिक्षार्थियों की रुचियों और क्षमताओं के बारे में निदान। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे चौवालीस नंबर, एक शिक्षक वास्तव में तब तक नहीं पढ़ा सकता जब तक कि वह स्वयं सीख नहीं रहा, विशेष रूप से व्यक्त किया गया एक दृष्टिकोण क्या है? तो दोस्तों यह जो दृष्टिकोण है यह व्यक्त किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस क्वेश्चन का वो बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पैंतालीस नंबर, स्वामी विवेकानंद ने निम्नलिखित में से किस अवधारणा पर बल दिया है? दोस्तों स्वामी विवेकानंद के द्वारा जो बल दिया गया है वो अवधारणा है मानव निर्माण शिक्षा का। इसके बाद अगला क्वेश्चन है छियालीस नंबर, सहकारी अधिगम की अवधारणा किसने प्रस्तुत की है? दोस्तों जो सहकारी अधिगम है इसकी अवधारणा प्रस्तुत की गई है, इनमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, तो ई ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऐसा ही ऑप्शन आपके इस बार एग्जाम में भी रहने वाला है, क्योंकि आज की मीटिंग में आपके टोटल पांच ऑप्शंस फाइनल हो चुके हैं। तो दोस्तों आप सभी लोग इसके लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि ई ऑप्शंस की वजह से आपके बहुत ज़्यादा निगेटिव मार्किंग यहाँ पर होने वाले हैं। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षण के अग्रिम आयोजक मॉडल के अनुसार सामग्री को व्यवस्थित करने के लिए निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का उपयोग किया जाता है? इसके लिए उपयोग किया जाता है दोस्तों प्रगतिशील भेदभाव के सिद्धांत को। इसके बाद अगला क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर, इनमें से किसने सुझाव दिया कि अहंकारवाद छोटे बच्चों के भाषा सीखने को प्रभावित करता है? दोस्तों यह सुझाव दिया गया था पियाजे के द्वारा। That means कि जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है उनचास नंबर, बच्चा परम ब्रह्मांड का एक अभिन्न अंग है, यह किसका दृष्टिकोण है? तो दोस्तों यह दृष्टिकोण हो जाएगा आपका आदर्शवाद का। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पचास नंबर, रूसो की स्वतंत्रता की अवधारणा को किसके द्वारा स्वीकार नहीं किया गया था? दोस्तों जो रूसो की स्वतंत्रता की अवधारणा है इसे रिजेक्ट कर दिया गया था जॉन डुई के द्वारा। That means कि जो डी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब इसके बाद दोस्तों लगभग सौ क्वेश्चंस आपके और बच गए हैं, जिनमें आपके पॉलिटी हो जाएंगे, हिस्ट्री ज्योग्राफी हो जाएगा, साइंस हो जाएगा और इसके साथ साथ मैथ के क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं। तो उन सौ क्वेश्चंस को भी मैं आपको पचास पचास क्वेश्चंस के एक अलग अलग लेक्चर में इसी चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब किए रहिए और इसके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इसके अलावा दोस्तों मैंने इस एग्जाम के लिए पहले ही बहुत सारे प्रैक्टिस पेपर अपलोड कर रखे हैं, तो आपने अभी तक अगर उन पेपर्स को नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना। और अगर आप इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नए वीडियो में। आप सभी को आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए बेस्ट ऑफ लक।